तो दोस्तो आज हम बनाएंगे सर्दियों का बहुत ही खास और टेस्टी फूल गोवी का मसालेदार पराठे इसे बनाने के लिए एक बोल में डाले दो कपके मुखाटा और इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चमच अजवाइन आप चाहो तो अजवाइन को हाथों से क्रस करक सकते हो या इसे दरदरा कूट सकते हो इससे बहुत अच्छी खुषभू आएगी एक चथाई चंबर डाल दीजिए इसमें कुटी लाल मिच आप चाहो तो चिली फ्लक्स भी ले सकते हो गमक को हम आठी के अंदर नहीं डालेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए तीन मिनट चिकना करके थोड़ा सा तेल लगा के ढगके दस मिनट के लिए रख दीजिएगा जब तक आठा सेट हो रहे हैं तब तक हम फूल गोवी ले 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 देए इसके हमें डंधल तोड़ दी है तोड़ी बड़ी साइस की हमने गोवी लिए और इसके बाद हम इसे गो कोभीं हमने निकालके इसके फूलश हो अलग कर लिएंगिया कि इंअ फार्तर में ने गस पर पानी गोवी को इसमें डाल दीजिए उसके बाद यह सो बंस तिन से मिनट को भी को गरम पानी में रहने दीजेगा उसके बाद हम इसे निकाल के किसी भी छनी में निकाल लेंगे और जूब्य को ठंडी कर लेंगे तो देखें गुभी नहीं फैक बी दुर तक पानी में निकाल लेंगे तeki सारा पाणी निक cracking जाए और यह ठंडी हो जाएं जब गोवी यहां पर ठंडी हो जाएगी तो हम इसे प्रेट में निकाल लेंगे और इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे सारा पानी निकल जाने के बाद ही आप इसे ग्रेट करेंगे तो एक मोटे साइस कामने ग्रेटर ले लिया है अगर आपक तो आप उसका इस्तमाल करें और देखे सारे गोवी को हमने यह पे इसके फूल को कद्डू कस कर लिया है और इसके डंडल हटा दिया है तो गोवी के अंदर काफी सारा पानी होता है तो हम इसमें एक चमच नमक डालके इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम 10 मिनट के लिए ढ़ लिए दने दन लेंगे दस मिनन चलिए और आपके देख सकते हो जितना भी के मोशली ने सारा पानी हसाना चाल लेंगे अक्टीक्र ठोक सीवेशोरी आप जरूर निकलत Ini को धश्यक्र इसे से पानी होगा वह आसानी से निकल जाएगा इस इस पो अगर आप सजरूर करेंगे तो आपके पराठे बिल्कुल भी फटेंगे लें तो देखे इस पानी को हटा देते हैं और अब हम दूसरे बोल में यहाँ पर गोगी को निकाल देंगे इसके बाद दोस्तों हम इसे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देख लीजिए आप बिल्कुल भी पानी इसमें नहीं है एक मीडियम साइज का प्याज को बिल्कुल बारी काट के इसी के अंदर डाल दीजिए तीन से चार बारी काटी हुई हरी मिच एक चमच हम इसमें चाट मसाला डालेंगे आधा चोटा चमच डाल दीजे कुटी हुई लाल मिच आधा चोटा चमच हम डाल देंगे इसमें अमचुर पाउडर आधा चोटा चमच करम मसाला पाउडर आप चाओ तो भूना जीरा भी डाल सकते हो तो हमने चाट मसाला डाला था इसलिए हम जीरा पाउडर नहीं डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर दिजे शुरू में हमने गोवी में नमक अड़ किया था तो अभी हम गोवी के अंदर नमक अड़ नहीं करेंगे तो देखे बिल्कुल ड्राई गोवी की चटपटी मसालेदारी स्टफिंग तयार है तब तक हम आठा देख लेगे हैं तो एक बार आठे को मसल के चितना कर लिजे उसके बाद हम इसके पेड़े बनाएंगे तो थोड़े बड़े साइस के पेड़े बनाएंगे पराठा हमें इस तरीके से चितना कर लिजे इसी तरीके से सारे पेड़े हम बनाएंगे तो अब हम इसे बरतन में रख देते हैं ढखके ताकि ये सूखे नहीं थोड़ा सा सूखा आटा लगाईए और इसे इस तरीके से गोल-गोल गुमा के कटोरी जैसा बना लिजे आप चाहतो इसे थ तो भी हम यहां पर ज्यादा भर रहें पराटों में अगर आपको स्टफिंग कम पसंदो तो आप अपने हिसाब से एक से डिर चमच यहां पर डाल सकती हो अंगूटे की मतलब से इसे अंदर के साइड दबा देजिए उसके बाद इसके सारे कॉर्णर पकड़के इसे अच्छ इसकी वज़े से यह बेलने में बहुत जंदी बिल जाएगा और हलके हलके हाथों से जब आप पराठा बेलेंगे तो बिल्कुल भी फटेगा नहीं अगर जरुरत पड़े तो बीच में थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसे फिर से बेलना स्टार्ट करें और जैसे हम पर साफ से दिख रही है और इसे निकालके पिलिट में रखते हैं और इसके बाद आपको दूसा पराठा बना के दिखाते हैं फिर से लोगी के उपर थोड़ा सा सूखा अटा लगाएंगे और इसे कटोरी जैसा बना लीजे उसके बाद हम ने जो मसालेदारे स्टफिंग को भी की बनाई थी उसे हम एक से दो चमज इसमें भर देंगे अगर आप स्टफिंग ज्यादा खाना पसंद करते हो तो आप तीन चमज भी से भर सकते हो और देखें इसके बाद हम इसे इस तरीके से अंदर की तरफ दबा देंगे ताकि स्टफिंग बाहर ना निकले और सा बोड़ा सा सूखा अटा लगा लिजिए आपको बेलना शुरों करें चुछ अविंगे हैं पराठी को नेंदर को आएप पर ऑद घूढ़ नहीं में तो इसे जवं पराठे लाए घूalinya उसके अपको इसे बनाके दिखाते हैं तवे पे डालेंगे यहाँ पे पराटे को डाल देंगे जब तबा गरम हो जाएगा तो आप पराटे डालकर उसे पलड देजेए जब एक तरफ भग जाये तो उसके बार तेल घी बटर जो भी लगाना चाहते ओख यहाँ पे ओसे लगा सकते हो और इसपून से हम यहाँ पे कलर काफी बढ़िया आता है और पराठे सबी तरफ से पकते हैं कहीं से कच्चे नहीं से पके नहीं रहते हैं इसी तरीके से इसे पलट देने के बाद दूसरी तरफ भी घी लगा दीजिए और इसे अलट पलटके मेडियम टू हाई फ्लेम पे पराठो को सीख लिजी तो यहां बढ़ियां भरवा पराठे हमारे गोवी के बने हैं तो बस एक पराठा बनाकर हमने प्लेट में रख दिया इसी तरीके से दूसरे पराठो को भी डाल दीजिए जब एक तरफ पख जाए तो उसे के तरफ भी घी लगा दीजिए एक साइड घी लगाने के बाद इसे हलका सब करें और उसके बाद जब एक तरफ पख जाएगा इसे हम दूसरी तरफ पलट देंगे गर्मा गरम गोवी के पराठे दोस्तों किसे नहीं पतन आप भी इसी तरीके से बनाएंगे ना तो आप भी कहेंगे कि वाओ क्या पराठे बने हैं जब इस सुबह में आपको गोवी का बनाएंगे तो यह काफी टेस्टी लगते हैं देखे दोनों तरफ से कितना पड़िया सा कलर विया गया है इसी तरीके से हम अपने सारे पराठों पहले बना लेंगे और तैयार कर लेंगे तो गर्मा गरम दोस्तों लिजे गोवी के पराठे तैयार है हमारे बनके और आप इसे अपने पसंद से किसी भी सौस चटनी अचार के साथ खाएं वैसे तो मुझे मुमोस चटनी के साथ ये बहुत पसंद है आप चाहो तो इसे सेजवान चटनी के भी खा सकते हो या बीना चटनी के भी स्टार्ट कर सकते हो ड्रेस्प भी अच्छी लगी है तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक सेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा